heart disease के रिस्क में cooking oil शराब और स्मोकिंग से भी ज्यादा खतरनाक है। दुनिया में इंडिया सबसे बड़ा palm oil इंपोर्ट करने वाला देश है। हमारे बच्चे जो कि हमारा भविष्य हैं, उनकी हेल्थ खतरे में है। इस देश में palm oil के बिना कोई फास्ट फूड नहीं मिलता है। अगर आप इंडिया में ग्रोसरी स्टोर में जाते हैं तो बिना palm oil को इस्तेमाल किए हुए खाने की चीज़ों को ढूंढना ऑलमोस्ट नामुमकिन है। इस प्रॉब्लम की सॉल्यूशन और इसके हेल्दी अल्टरनेटिव जानने के लिए वीडियो में एंड तक बने रहिए। सभी को मेरा नमस्कार, मैं हूं डॉक्टर जगत और मेरे हेल्थ अवेयरनेस चैनल में आपका स्वागत है। अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो जरूर सब्सक्राइब कीजिए। Palm oil को palm oil ट्री के सीड से एक्सट्रैक्ट किया जाता है और इंडोनेशिया इसका लार्जेस्ट ग्रोअर है और एक्सपोर्टर है। कहा जाता है कि इसकी बढ़ती डिमांड को पूरा करने के लिए, कल्टीवेशन को बढ़ाने के लिए हजारों हेक्टेयर फॉरेस्ट को बर्बाद किया गया है और ऑयल माफिया के द्वारा ह्यूमन राइट्स एक्सप्लॉयटेशन भी हो रही है। आपको हैरानी होगी कि बड़े कंपनीज के बिस्किट्स और चॉकलेट्स भी palm oil से ही बनते हैं। ऑलमोस्ट सारे प्रोसेस्ड पैकेज्ड फूड्स में ये पाया जाता है। आपकी फेवरेट mayonese इसी से बनती है, दूध से नहीं। Palm oil को आर्टिफिशियल मिल्क और मिल्क प्रोडक्ट्स को बनाने के लिए भी यूज किया जा रहा है। दुख की बात यह है कि काफी लोगों को लगता है कि यह हेल्दी है और हार्मलेस है, पर palm oil या palmitic acid के खतरे के बारे में अवेयरनेस बहुत कम है। बड़ी कंपनीज जैसे लेज वेस्टर्न कंट्रीज में अलग तेल का उपयोग करते हैं, जबकि इंडिया में palm oil को यूज करते हैं क्योंकि यह सबसे सस्ता ऑप्शन है। उन्हें पांच रुपए में चिप्स और स्नैक्स पैकेट भी तो बेचने हैं। हर बार हमारे बच्चे जब palm oil वाला कुछ खाते हैं तो यंग एज डायबिटीज और चाइल्डहुड ओबेसिटी के रिस्क बढ़ जाते हैं और फ्यूचर में हार्ट अटैक और heart disease की भी रिस्क ज्यादा हो जाती है। वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम ने अनुमान लगाया है कि 50% लोग जो छोटी उम्र में मरते हैं उनकी मौत डायबिटीज और दिल की बीमारी से होती है। इन सारी खाने की चीजों से हमारे बच्चों को जंक फूड का एडिक्शन हो गया है, जिससे हार्ट हेल्दी फूड जैसे फल और सब्जियों का कंजम्पशन ना के बराबर हो गया है। 2015 में ग्लोबली हर इंसान ने एवरेज 8 केजी palm oil को कंज्यूम किया था। इमेजिन कीजिए 2023 में इसका कंजम्पशन कितना होगा। Palm oil का सेवन बीमारी के लिंक पे पहले से ही रिसर्चेस हो गई हैं, लेकिन इसका क्लिनिकल रिसर्च और पब्लिक अवेयरनेस काफी कमजोर है। इसमें palm oil प्रोड्यूसर्स और ब्रांड्स की लॉबी को नकारा नहीं जा सकता। एक 2015 में हुई मेटा एनालिसिस और 2017 में हुआ अमेरिकन हार्ट एसोसिएशन की रिलीज ये बताता है कि palm oil के saturated fat खून में एलडीएल कोलेस्ट्रॉल के लेवल्स को बढ़ाते हैं और इससे कार्डियोवैस्कुलर डिसीज की रिस्क बढ़ती है। रिपोर्ट ने यह भी कहा है कि palm oil को कम या बिल्कुल ना उपयोग करना ही बेहतर है।
Palm oil और palmitic acid जो कि एडिबल ऑयल्स में saturated fat का सोर्स है, और रिसर्च का ये कंक्लूजन निकलता है कि palm oil और saturated fats हेल्दी नहीं है और इनको पॉली अनसैचुरेटेड फैट्स से रिप्लेस करना फायदेमंद है, जैसे कि अनरिफाइंड और Cold Pressed यानी कि कच्ची घनी का तेल बिना किसी हीट या प्रोसेसिंग से निकाला हुआ groundnut oil, rice bran oil, soybean, sunflower, flaxseed oil जो गुड फैट्स हैं और हेल्थ के लिए फायदेमंद है। ऐसे ऑयल्स के कुछ लिंक्स मैंने डिस्क्रिप्शन में दी है, तो आप बाय कर सकते हो, तो जरूर चेक कीजिए। अगली बार जब आप कुछ खरीदेंगे तो उस प्रोडक्ट के लेबल को देखिए, अगर उसमें palm oil, palmolienic oil या palmitic acid है तो उसे खरीदना अवॉइड कीजिए। अपने cooking oils को हेल्दी ऑयल से रिप्लेस कीजिए। घर पे बना हुआ हेल्दी खाना प्रेफर कीजिए। उम्मीद है ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल थी। शेयर कीजिए। हेल्दी, फिट और मोटिवेटेड रहने के लिए सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।